ओम शांति। आप सबका स्वागत है आपके ही YouTube channel पर। और आज हम बात करेंगे चौथे दिन के ईश्वरीय वरदान में। आज परमपिता परमात्मा हमें सिखाते क्या हैं इसमें और बताते क्या हैं। देखा जाए तो ब्रह्मा कुमारी इसमें चार सब्जेक्ट्स हैं। ज्ञान है, योग मतलब मेडिटेशन, धारणा मतलब हमें अच्छे गुण धारण करने हैं, और उसके बाद में हम सेवा के लायक बनते हैं, किसी और के परिवर्तन के लायक बनते हैं। तो ये चार सब्जेक्ट्स के बारे में परमात्मा कहते हैं। देखो इसको विस्तार में। बाबा शीर्षक में कहते हैं, चारों ही सब्जेक्ट को अपने स्वरूप में लाने वाले विश्व कल्याणकारी भवा। पढ़ाई की जो चार सब्जेक्ट हैं, ज्ञान, योग, धारणा और सेवा, उन सबका एक दो के साथ संबंध है। कैसे? जो ज्ञानी तु आत्मा है, जिन्होंने नॉलेज को अच्छे से समझा है, वे योगी तु आत्मा भी अवश्य होगी। वो मेडिटेशन भी अच्छे से कर पाएगी, उसके थॉट्स प्योर होंगे, एलिवेटेड होंगे, पवित्र होंगे, तो परमात्मा से जुड़ पाएगी। और जिसने ज्ञान योग को अपनी नेचर बना ली है, उसके कर्म नेचुरल, युक्ति युक्त व श्रेष्ठ होंगे। जिसने मेडिटेशन सीख लिया है और जिसने नॉलेज ले लिया है सही गलत का, उसके जो कर्म होंगे वो बिल्कुल एक्यूरेट होंगे, कोई पाप कर्म नहीं होंगे उनसे। स्वभाव, संस्कार, नेचर उनकी और उनके जो हैबिट्स होंगे, तौर तरीके होंगे, जो धारणा से भरपूर होंगे, गुणों से भरपूर होंगे उनके। जिनके पास इन तीनों सब्जेक्ट की अनुभूतियों का खजाना है, ज्ञान का, विजडम का मतलब है ना, विवेक का, और इसके बाद में परमात्मा से प्रेम का और दैवी गुणों का है, वह मास्टर दाता अर्थात सेवाधारी स्वतः बन जाते हैं। उनको किसी की सेवा करने में टाइम नहीं लगता है। और लोग देख करके हैरान होते हैं, कितना अच्छा जीवन है, कितना सुखद जीवन है इनका, कितना शांतमय जीवन है इनका। ऑटोमेटिकली सेवा हो जाती है। जो इन चारों सब्जेक्ट में नंबर 1 लेते हैं उन्हें ही कहा जाता है विश्व कल्याणकारी। तो ये चारों सब्जेक्ट क्या हैं जिसको कि हम ब्रह्मा कुमारी गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में सीखते हैं, और वो भी निःशुल्क, इसमें कोई फीस नहीं ली जाती। लेकिन हाँ, सिर्फ एक फीस है, आपके टाइम की फीस और आपकी परमात्मा से सच्चे लगन की फीस कि हाँ, मुझे अपने आप को चेंज करना है, मुझे शांति चाहिए, सुख चाहिए, और मुझे अपने घर परिवार को स्वर्ग जैसा बनाना है, तो मुझे ये पढ़ाई करनी ज़रूरी है। बस इतनी ही आपकी फीस लगती है। तो इसी के साथ में आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।